अस्सलामुअलैकुम। आज एक अहम टॉपिक के साथ है कि जिसका मतलब है कि हमने जितना भी पीछे से पढ़ा है ना, उसका आज हमने खुलासा कर देना है कि फ़ाइल प्रोसेसिंग सिस्टम में और डाटाबेस में क्या डिफरेंस है। लेकिन इससे पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, क्योंकि यहाँ पे इंफॉर्मेटिव एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही वीडियो आती है, ऐसी ऐसी कोई नहीं वीडियो आएगी इधर। तो अगर आप पढ़ना चाहते हैं कंप्यूटर Computer Science को सीखना चाहते हैं, आईटी स्किल सीखना चाहते हैं, या आप इसके स्टूडेंट्स हैं, आपका सब्जेक्ट है, तो आपके लिए ये चैनल फ़ायदेमंद रहेगा। अब चलते हैं अपने हम टॉपिक की तरफ। Difference between file processing and database approach. First of all हमने फाइल प्रोसेसिंग सिस्टम पढ़ा, फिर हमने उसके डिसएडवांटेजेस पढ़े, फिर हमने डाटाबेस पढ़ा, फिर हमने उसके एडवांटेजेस पढ़े, उसके डिसएडवांटेजेस पढ़े। ठीक हो गया। अब हम इसका कंपैरिजन करने लगे हैं कि इनमें मेन डिफरेंस है क्या। तो the program and data are interdependent, यानी प्रोग्राम और जो डाटा है वो आपस में डिपेंड करता है। हमने पहले भी पढ़ा पढ़ा था कि जो डाटा होता है और जो डाटा जिस डाटा को सेव करने के लिए जो एप्लीकेशन प्रोग्राम होते थे फाइल प्रोसेसिंग सिस्टम में, वो आपस में एक दूसरे पे डिपेंड करते थे। यानी अगर हमने डाटा या उसका फॉर्मेट चेंज करना है तो हमें वो एप्लीकेशन प्रोग्राम भी चेंज करना पड़ेगा जिसमें वो डाटा स्टोर है। ये था फाइल प्रोसेसिंग सिस्टम। लेकिन डाटाबेस में वो जो डाटा और प्रोग्राम के दरमियान लिंक है वो ख़त्म हो गया, यानी वो इंडिपेंडेंट हो गए। चाहे हम डाटाबेस स्टोरेज डाटाबेस का स्टोरेज स्ट्रक्चर चेंज करें, लेकिन हमें एप्लीकेशन प्रोग्राम चेंज करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये इसने हमें एडवांटेज दिया ना। उसके बाद आ जाते हैं the data may be duplicate in different files that cause data redundancy. यानी डाटा रिडंडेंसी का मतलब ये है कि डाटा डुप्लीकेट होना है। जब एक जगह पे हमने डाटा स्टोर किया, फिर उसके बाद दूसरी जगह पे भी वही डाटा स्टोर किया, तीसरी जगह पे भी डाटा तो सेम है लेकिन मुख्तलिफ जगह पे मुख्तलिफ पर्पज़ के लिए स्टोर है, तो वो केस ऑफ हाई स्टोरेज का भी सबब बनता है। इसके अलावा ये जो रिडंडेंसी है इसकी वजह से वो डाटा इनकन्सिस्टेंसी भी होती है। तो यहाँ पर मेन जो उन्होंने कहा कि फाइल प्रोसेसिंग सिस्टम में डुप्लीकेट होता है डाटा, लेकिन the data is not duplicate and appear only once. यहाँ पे डाटा डुप्लीकेट नहीं होता, डाटाबेस में ये डाटा डुप्लीकेशन ख़त्म हो जाती है, डाटा रिडंडेंसी मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो जाती है, क्योंकि यहाँ पे डाटा ही सिर्फ एक मरतबा पेयर होता है। जब डाटा एक जगह से दूसरे दूसरी जगह पे है ही नहीं है, सिर्फ एक ही जगह पेयर हुआ है, एक ही जगह एंटर हुआ है, तो वो डाटा डुप्लीकेशन मुकम्मल ख़त्म होगी। The same data in different file may be different that create inconsistency. ये देखिएगा, इस लाइन को इसके साथ एसोसिएट करें, यानी डाटा रिडंडेंसी है, मुख्तलिफ जगह पे मुख्तलिफ डाटा है। अब एक जगह पे स्टूडेंट का मुकम्मल डाटा लिखा हुआ है, उसका नेम, एड्रेस ने वगैरह सब कुछ, ईमेल, फ़ोन नंबर। अब एक वो स्टूडेंट है, वो गया है लाइब्रेरी में, उसने एक बुक ली है। अब वहाँ पे उस स्टूडेंट का नेम, एड्रेस, फ़ोन नंबर और ये भी लिखा कौन सी बुक ली है और कब तक ये रिटर्न करेगा। अब उसका एड्रेस, नेम वगैरह तो सेम ही वही डाटा है जो कि उसने स्टूडेंट फाइल में सेव किया है। अब जब स्टूडेंट फाइल में में भी उसने अपना एड्रेस चेंज किया है, उसने कहा कि मेरा जो पता है अब मौजूदा पता वो और है, वो जाके स्टूडेंट फाइल में बताता है, वहाँ पे वो चेंज हो जाता है। लेकिन यहाँ पे पॉसिबिलिटी है कि वही डाटा स्टूडेंट फाइल में लाइब्रेरी फ़ाइल में चेंज नहीं हुआ। तो ये है डाटा इनकंसिस्टेंसी कि एक ही इंसान के मुतल्लिक मुख्तलिफ इंफॉर्मेशन हो, एक जगह उसका एड्रेस हो रहा है, एक जगह एड्रेस हो रहा है, तो ये यहाँ पे इनकंसिस्टेंसी आ जाती है। ठीक हो गया। इसके बाद जबकि डाटाबेस अप्रोच में डाटा रिडंडेंसी नहीं है तो डाटा इनकंसिस्टेंसी कहाँ से आएगी, तो डाटा कंसिस्टेंस है। The data is store in table which are link together, link होने की वजह से यहाँ पे रिडंडेंसी नहीं है। The application can retrieve the required data easily. अगर आप डायरेक्ट इस वीडियो पे आए हैं तो मैं मुकम्मल कोशिश करूँगी आपको फिर भी समझ आए, लेकिन फिर भी अगर कोई कंसेप्ट रह जाता है तो इससे प्रीवियस दो वीडियोज़ देखिएगा, आप मुकम्मल तौर पर एकदम क्लियर हो जाएगा आपको इसका difference. The application can retrieve the required data easily. अब जो रिक्वायर्ड डाटा है वो हम इजीली ले सकते हैं, जहाँ पे रिडंडेंसी नहीं है तो डाटा यहाँ पे मुझे लगता है मैं थोड़ी सी लाइन, हाँ जी, the data appear only one so it is always consistence, इस लाइन पे थी मैं। तो डाटा यहाँ पे अपेयर ही एक मरतबा हुआ है तो यहाँ पे कोई रिडंडेंसी नहीं है। जब रिडंडेंसी नहीं है तो यहाँ पे इनकंसिस्टेंसी भी नहीं है, यानी डाटा कंसिस्टेंस है, जबकि यहाँ पे रिडंडेंसी के बाद इनकंसिस्टेंसी भी आई है। The data is separate store in various file and is difficult for application to retrieve the appreciate data. यहाँ पर उन्होंने कहा कि जो डाटा है वो मुख्तलिफ मुख्तलिफ फाइल में स्टोर होता है एक दूसरे से मुख्तलिफ तौर पर। अब ये मुश्किल होता है कि हम ये मुख्तलिफ फाइल से यानी दो फाइल से डाटा लें और एक अपने रिक्वायरमेंट के मुताबिक वो डाटा ले सकें। जैसा कि एक में पीछे एग्जांपल भी थी, एक फाइल में स्टूडेंट का ईमेल है और एक जो फाइल है फ़ी फाइल, उसमें फ़ी के मुतल्लिक बताया है। तो अब वो उन दोनों को लेना, यानी हम बताएं कि आपकी जो फ़ी है उसकी डेट ओवर हो गई है, तो जिस ईमेल पे सेंड करनी है वो दोनों रिट्राइव करना हमने डाटा मुख्तलिफ फाइल से, लेकिन हमें चाहिए डाटा। तो ऐसा डाटा इस तरह इस तरह की हालत में डाटा रिट्राइव करना फाइल प्रोसेसिंग सिस्टम में मुक्त ज़रा ना मुश्किल होता है। The data is store in in table which are link together, जबकि जो डाटा स्टोर हुआ है टेबल में वो लिंक है एक दूसरे से। The application can retrieve the required data easily. यहाँ पे लिंक्ड होने की वजह से हमने जो भी हमारा रिक्वायरमेंट है, हमारी रिक्वायर्ड डाटा हम इजीली रिट्राइव ले सकते हैं उसमें, यानी उस उस डाटा को आसानी से निकाल सकते हैं। The data is distribute in many different files and can not be share. ये मेन डिसएडवांटेजेस है इसका कि डाटा को हम शेयर नहीं कर सकते क्योंकि वो डिस्ट्रीब्यूट हो चुका है डिफरेंट फाइल में। जबकि वो डिस्ट्रीब्यूट है डिफरेंट फाइल में तो ये मुश्किल है कि जैसा कि ऊपर उन्होंने कहा कि ये मुश्किल है कि हम अपने रिक्वायरमेंट के मुताबिक डाटा को ले सकें, तो इसी तरह वो डाटा को हम शेयर नहीं कर सकते। The data is store at one place and can be share easily. Database में तो हम इजीली शेयर कर सकते हैं ना डाटा, चाहे वो डिफरेंट यूज़र में शेयर करें, डिफरेंट एप्लीकेशन में करें, हत्ता कि अगर नई एप्लीकेशन बनाई है उसकी रिक्वायरमेंट सेम डाटा है तो हम वहाँ पे भी वो डाटा शेयर कर सकते हैं कि बजाय हम इसके तो के दोबारा से उसको डेवलप करें। It is difficult to apply data integrity check on file. Integrity mean reliability and accuracy of data. In data को एक्यूरेस रखने एक्यूरेट रखने के लिए हम जो से रूल्स को अप्लाई करते हैं वो फाइल प्रोसेसिंग सिस्टम में नहीं कर सकते।
Data approach many constraint for data integrity यानी डाटा को इंटीग्रिटी रखना, यानी उसकी एक्यूरेसी को बहाल रखने के लिए हम फाइल प्रोसेसिंग सिस्टम में कोई कंसंट्रेट नहीं, कोई रूल अप्लाई नहीं कर सकते। हम नहीं कह सकते कि आपने सिर्फ ये इस फील्ड में न्यूमेरिक डाटा अप्लाई करना है, वो स्टूडेंट चाहे वहाँ पे कोई यूज़र जो हम मर्ज़ी एंटर करें वो फाइल प्रोसेसिंग की सरदर्दी नहीं है। लेकिन डाटाबेस में अगर हम कहते हैं कि इस रेंज से ज़्यादा नंबर ना हो तो डाटाबेस कहेगा यूज़र को कि आप रेंज क्रॉस करें, इस रेंज से आगे नहीं जा सकते। डाटाबेस में हम कहें कि इस फील्ड में सिर्फ न्यूमेरिक वैल्यू जानी चाहिए तो डाटाबेस कहेगा कि आप इसमें सिर्फ न्यूमेरिक एंटर कर सकते हैं, आप और एंटर नहीं कर सकते अगर डाटा वो एंटर करता है। तो ये डाटाबेस हमें प्रोवाइड करता है कि हम डिफरेंट रूल्स अप्लाई कर सकते हैं। It provide poor security as data is already spread. जबकि वो जो डाटा है उसमें फाइल प्रोसेसिंग सिस्टम में हम ये जो सिक्योरिटी प्रॉब्लम्स हमें फेस करना पड़ती है, क्योंकि हम चाहते हैं कि कुछ सिचुएशन में हमारी रिक्वायरमेंट के मुताबिक सिक्योरिटी हो। हम चाहते हैं कि अगर डाटा एंट्री ऑपरेटर है वो सिर्फ एंटर करे डाटा, उसको बाकी जो डाटा है वो हाइड रखा जाए, वो उसको एक्सेस ना कर सके। इसी तरह अगर कोई ऑर्गेनाइजेशन का चेयरमैन है वो वो डाटा को एक्सेस भी कर सके और कम्प्लीटली उसे डिलीट भी कर सकता है। तो इस तरह से ये अलग अलग रिक्वायरमेंट में है हमारी के अलग अलग जो यूज़र है उनके लिए अलग अलग डाटा एक्सेस वो कर सके, बस उतना ही पार्ट कर सके। लेकिन फाइल प्रोसेसिंग सिस्टम में ये हम ये हमें ये नहीं मिलती सहूलत। तो जबकि it provide many procedure to maintain the data security, जबकि डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम हमें प्रोवाइड करता है कि हम मुख्तलिफ़ किस्म की डाटा सिक्योरिटी मुख्तलिफ यूज़र पर भी लगा सकते हैं कि इस यूज़र को सिर्फ यहाँ तक एक्सेस है, इससे ज़्यादा एक्सेस नहीं है। It is difficult to maintain as it provide less controlling facility. ये इसको मेंटेन करना डिफिकल्ट है, मुख्तलिफ जगह पे है, मुख्तलिफ डाटा स्टोर है, ये फाइल्स एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं, डाटा हम एक दूसरे की सेपरेट फाइल को शेयर नहीं कर सकते, तो इसको मेंटेन करना भी मुख्तलिफ है क्योंकि ये हमें प्रोवाइड करता है थोड़ी सी facilities. It provide many facility to maintain the program easily. जब डाटा एक ही जगह पर है और हम उसको डाटा को आसानी से शेयर भी कर रहे हैं तो उसको मेंटेन करना भी ईजिली है। आगे it is less complex system, जबकि इसमें फैसिलिटी कम है तो ये उतना ही कम्प्लेक्स भी कम है। It is very complex system. इसमें अगर चाहे हमारे लिए एडवांटेजेस बहुत ज़्यादा है, हमारी जितनी भी पिछली प्रॉब्लम थी फाइल प्रोसेसिंग सिस्टम की उसको सोल्व किया इसने, वो हमारे लिए इसने उस प्रॉब्लम को ख़त्म किया। तो लेकिन इसके बावजूद जब इसमें इतने ज़्यादा एडवांटेजेस है, इतनी ज़्यादा ये फैसिलिटी दे रहा है <coughs> सॉरी इतनी ज़्यादा फैसिलिटी दे रहा है, तो इसका मतलब वो उतना ही कम्प्लेक्स सिस्टम है। The cost is very less than database management system. अब ये इसके एडवांटेजेस शुरू हो गए यहाँ से। The cost is very less than database management system. अब जो इसकी कॉस्ट है, जैसे कि इसके जो प्रोवाइड करता है ये हमें फैसिलिटीज़ वो भी कम है, तो जिसकी वजह से इसकी कॉस्ट भी कम है, ये कम्प्लेक्स भी कम है। The cost is much more than file system. File system के मुकाबले में डाटाबेस बहुत ही महंगा है क्योंकि ये एक हैवी, एक लार्ज सॉफ्टवेयर है।
One application can fail without affecting the other, क्योंकि इसमें इसके रिसोर्सेज, इसका डाटा सेंट्रलाइज नहीं है, यानी अगर एक एप्लीकेशन फेल होती है तो दूसरी का उसके साथ कोई लिंक नहीं है, तो उसको कोई अफेक्ट नहीं करेगी। लेकिन इसमें तमाम एप्लीकेशन जो इतने भी रिसोर्सेज हैं, डाटा वो सेंट्रलाइज है। जब मेन सेंट्रलाइज सिस्टम फेल होगा तो तमाम का तमाम वर्क ख़त्म, वो ख़त्म, सॉरी स्टॉप हो जाएगा इस तरह से। तो ये मेन इसके जो डिफरेंस है। लेकिन अगर आपको लॉन्ग क्वेश्चन में आ जाए कि difference between file and database approach, तो कभी ऐसे नहीं लिखना आपने, ऐसे नहीं लिखना आपने कि एक पॉइंट इधर एक पॉइंट इधर, क्योंकि आप BSc लेवल पे हैं, बीएस लेवल पर हैं, तो आप अपर लेवल पर हैं, तो आप सिंपली पहले फाइल प्रोसेसिंग सिस्टम की डेफिनेशन लिखें, फिर आप उसके एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस लिखें, फिर आप यहाँ पे आपको पीछे उन्होंने डिफाइन नहीं किए लेकिन यहाँ पे आपको उसके एडवांटेजेस भी तीन मिल गए। आप लिखें कम्प्लेक्स सिस्टम है, यहाँ पे आप अपनी ज़ुबान में यानी आप अपनी वर्डिंग में लिख सकते हैं कि जो इसका सिस्टम कम्प्लेक्स है क्योंकि ये हमें इतनी ज़्यादा फैसिलिटी प्रोवाइड नहीं करता, जिसकी वजह से ये कम्प्लेक्स भी है, और डाटाबेस मैनेजमेंट की सिस्टम ये कॉस्टलेस भी है। इसी तरह फिर आपने डाटाबेस लिखना है, फिर उसके डिसएडवांटेजेस और एडवांटेजेस दोनों लिखने हैं। ये लॉन्ग क्वेश्चन के लिए ऐसे लिखना है, लेकिन अगर शॉर्ट आता है तो आप ऐसे भी लिख सकते हैं, आपको पूरे नंबर मिलेंगे, क्योंकि इसमें आपकी ग्रामरली मिस्टेक बिल्कुल काउंट नहीं होती, आपकी स्पेलिंग मिस्टेक आप ज़्यादातर ना ही करें, लेकिन वो आपका कंसेप्ट लेगा, जो चेकर होगा वो देखेगा कि आपके जो ज़हन है वो उसने कंसेप्ट लिया है कि नहीं, वो क्लियर है कि नहीं। ठीक हो गया। इसके बाद हम इसके अगला टॉपिक इंशाल्लाह स्टार्ट करेंगे। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब भी कर लें और इसके अलावा दूसरी वीडियोस भी चेक करें, ताकि आपको मुकम्मल तौर पर जो इसके मुतल्लिक कन्फ्यूजन है वो मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो सके। तो इंशाल्लाह इसके बाद हम अगले टॉपिक भी करेंगे और अगले चैप्टर्स भी करेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।